नमस्कार आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी का खास कारेकरम गुजरात की गद्दी मैं हूँ आपके साथ सांची बंसल गुजरात में होने वाले विधान सभा चुनाव के लिए लगभग सभी राजनितिक दलों ने अपनी पूरी ताकत चौंग दी है एक दूसरे पर आरोप, प्रत्यारोप और टिकेट के लिए बगापती रूप भी सामने आने लगे हैं 2017 में राहुल गांदी ने यहाँ पर धुआधार प्रचार किया था लेकिन इस बार वो भारत जोडो यात्रा निकाल रही है भारत जोडो यात्रा के चकर में राहुल गांदी हिमाचल प्रदेश में चुनाफ प्रचार करने तक नहीं पहुँचे वहीं पार्टी सूत्रों का कहना है कि कॉंग्रेस ने ग्रामेर्ण गुजरात में लोगों से ठीक ठाक संपर कर लिया है कॉंग्रेस को वहां अच्छे प्रदर्शन की उमीद नजर आ रही है लेकिन चुनाफ की सरगर्मी के बीच कई सवालों को तूल मिल रहा है इन ही सवालों के जवाब के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौझूद है ये एक अलग प्रश्ण है जिसका जवाब जो है नतीजों की बाद दिख लेगा लेकिन अगर मेरी परसनल उपीनेगर आप माने तो मुझे लगता है कि कॉंग्रेस पार्टी ने भारती जनता पार्टी को गुजराद जो है सौप दिये बैस जीत जाओ क्यों कि प्रचार प्रसार इतना लोग प्रफाइल है कि कॉंग्रेस पार्टी के पक्ष में कोई हवा भी नजर नहीं आ रहा और इतना ही नहीं एक पार्टी जो दिल्ली से चलकर गुजराद पहुची है वो इतना ज्यादा बवाल मचा करके इतना ज्यादा सकते कि हाई प्रफाइल केंपेंड के साथ वो अपने आपको नंबर टू की पार्टी लोगों की दिमाग में है नहीं लेकिन उस तरह का इमज क्रियेट करने में वो काम्याब रही है तो आम आदमी पार्टी से ही पहले तो कॉंग्रेस पार्टी को लड़ना होगा और अगर आम आदमी पार्टी 20% वोट ले आती है तो कॉंग्रेस पार्टी कहा जाएगी ये कुछ बड़े सवाल है लिकिन इसके बाब जूद उन लोगों ने रणनिती बनाई है जो हमारे पास जानकारी आई है उसके मताबिक कॉंग्रेस पार्टी के रणनित कारों ने कुल मिलाकर चार अलग-अलग के विधान सवाकों में बाटा है A, B, C, D A के जहां कॉंग्रेस पार्टी को लगता है कि हमारे जीत पक्की है B जहां टसल चल रहा है कि मुकाबला टच अन गो का है C कटेगरी वो है कि जहां कॉंग्रेस पार्टी के लिए थोड़ी मुश्किल है वहाँ पे बहुत मेहनत करनी क्या हो सकता है और D कटेगरी जहां पिछली बार भी जो हार और जीत का मने B जेपी जो जीती वो दारा इतना जादा है कि वहाँ पे जीत संभव नहीं है तो यह चार कटेगरी के अलग अलग सेग्मेंट्स इन लोगों ने तयार किये है अब नजर तो नहीं आता लेकिन कॉंग्रेस के मित्र बता रहे हैं कि हम लोगों ने जानबूच के तयारी की है कि मीडिया से दूर रहना है अज़ब कहानी है ये दलील समझ में नहीं आ रही वो कह रहे हैं कि देजबर के निता वहाँ जा रहे है चुपके चुपके चोरी-चोरी वहाँ पे कैमपेइन किया जा रहा है और उनको ये कहा गया है मीडिया से दूरी बना करके रखिए जी ऐसे समय में तो मीडिया की जरूरत पढ़ती है पार्टियों को अब पता नहीं ये कभी दास की उल्टीवानी बरसे कंबल और भीगे पानी राहुल गांधी की नित्युत में कॉंग्रेस पार्टी कुछ भी कर सकती है और एक दूसरी पार्टी है आम आदी पार्टी जो मीडिया में चाही हुई है अब ये पहली बार मैं सुन रहा हूँ कि परचार परसार जो है वो अंदर अंदर करो बाहर मत दिखाओ तो ये चार कटिगरी पर अलग-अलग काम हो रहा है लेकिन इन लोगों की जो पूरी तैयारी की गई है वो पताया जा रहा है कि CSDS ने कोई सर्वे किया CSDS के सर्वे के आधार पे ही ये लोग रन नीती बना रहे हैं मैं आऊंगा कि भही वो कैसे क्या करना है उसमें अब इस पूरे रन नीती का दूसरा जो पहलू है वो पहलू ये है और जिसको शायद कॉंग्रेस पाटी ने इग्डोर कर दिया या नहीं कर पा रही है वो ये कि पिछली बार भारती जनता पाटी सबसे कम सीट लाकर के सरकार बनाई थी 99 सीटी जीती थी लेकिन वोट परसेंटेज 48 था और 42 के आसपास आपको वोट मिला था कॉंग्रेस पाटी को और पिछले सुनाव में मीडिया महौल सब कुछ कॉंग्रेस के पक्ष में था ने ने लोग जुड रहे थे राहूल गांदी का धुवाधार भाशन चल रहा था रैलीज हो रही थी डो टू डोर केंपेन हो रहा था कॉंग्रेस पाटी का संगठन पूरी तरीके से सो कह सकते कि अच्छे उर्जा के साथ जो है वो मैदान में डटके लड़ रही थी लेकिन फिर भी साथ आठ परसंट का गैप ये साथ आठ परसंट का गैप जो है उसको कैसे भरा जाए ये कॉंग्रेस की रन्नीती में नजर नहीं आ रहा बाहरी निताओं से आप आठ परसंट के मार्जिन को बराबर कर पाएंगे ये तो पॉसिबल नहीं है वो इसलिए भी पॉसिबल नहीं है कि ये आठ परसंट का गैप तभी कोई पार्टी उसको फिल कर सकती है उसके लिए दो चीज़े होनी जरूरी है कि सरकार अभी बीजेपी की है तो उनके खिलाफ एक एक एंटी इंकम्बेंसी एक दम यत्र तत्र सर्वत्र नजर आना चाहिए कि कोई आदमी गुजरात पहुंचे वहाँ उसको मालम चले कि नहीं लोग नाराज है सरकार से जैसे हम लोग हिमाचल में थे तो हिमाचल में लग रहा था कि नाराजगी है वो भी पूरी तरीके से नहीं लेकिन नाराजगी नजर आ रही थी ऐसी नाराजगी गुजरात्म नहीं है तो ये आठ साथ परसेंट को कवर अप करने के लिए जो जरूरी चीज है वो जनता में सरकार बदलने की एक चाह एंटी इंकम्बंसी और दूसरा कि जिस पार्टी को चैलेंज करना है उसका सांगठनिक जो ताकत है जमीन में आपके जो कार करता है वो इतने ज़्यादा उर्जवान और करमठ हो कि आपको इस नाराज़गी को वोट में कनवर्ट कर सके कॉंग्रिस पार्टी के लिए ये जो मैं साथ आठ परसेंट का गैप बता रहा हूँ वो दोनों ही कंडिसन फुल्फिल नहीं कर पा रही है कॉंग्रिस इसलिए ये बहुत हरकुलियन टास्क दिख रहा है कॉंग्रिस पार्टी के लिए लेकिन कॉंग्रिस पार्टी के मित्र बता रहे हैं कि भई देखिए हम लोगों ने तो बहुत मेहनत की है वो प्रदेश व्यापी परिवर्तन यात्रा हमने निकाली थी उससे बड़ा महौल बना लेकिन हमने तो महौल देखा नहीं खेर कॉंग्रिस के लोगों को लगता है कि भई महौल बदल गया है मुबार्ट बाद उनको दूसरे चीज़ जो वो कह रहे हैं कि हमने आदिवासी दलित बहुल और ग्रामीन छेत्रों में हमने फोकस की जो आपने इंट्रॉडक्शन में कहा और जो रूरल सीटे हैं सौ के आसपास हैं दिक्कत क्या है वहाँ आपके कह देने से कि भई आदिवासी दलित ग्रामीन राहुल गांदी के भासन से वो इंप्रस हो जाएंगे और बीजेपी को वोट ना करेंगे एक चीज़ याद रखने की है यह कोरोना काल में जो ग्रामीन इलाकों में गरीबों को अनाज पहुँचा बैंक में पैसे ट्रांसफर होए इसका इंपेक्ट हर राज के चुनाओं में दिख रहा है तो इसलिए यह सुगूफा दिल्ली में बैठ करके कई सारे पत्रकारों को मैं देख रहा हूं कि आपको समझ में नहीं आएगा कॉंग्रेस पार्टी बहुत ही माइक्रो लेवल पर केंपेंड कर रही है माइक्रो लेवल पर केंपेंड अगर आप कर रहे होते 6 मैंने पहले और दो मैंने पहले उस माइक्रो लेवल पर जो आपने केंपेंड की उसका रिजल्ट देखने को मिल जाता तब तो मज़ा आ जाता तब चुनाओं कॉंपुटिटिव हो जाता लेकिन चुनाओं में कोई competition नजर ही नहीं आ रहा है और इसलिए गुजरात की गद्दी की जो लड़ाई है वो वन साइडिट दिख रही है इसमें एक बात और जो मैंने कहा कि CSDS के जो आंकड़े हैं वो Congress Party बड़े अध्यान से उसको उस सर्वे ने और बाकी तमाम सर्वे ये कह रही है कि ये केजरीवाल Congress Party को बहुत नुक्सान दे रहा है भारती जन्दा पार्टी का वोट कम और Congress Party के वोटों को ये काट रहा है और अगर आम आद्मी पार्टी 15% वोट लेकर के आ जाती है 20% वोट लेकर के आ जाती है तब तो ये समझिये कि हम इस साजों कह रहे हैं कि एतिहासिक रिजल्ट आएगा वही रिजल्ट आएगा Congress Party को Congress के संगठन को अगर इस चुनाव में अपनी साख बचानी है अपनी इजद बचानी है तो अभी जो कुछ 20 दिन बचे हैं उसमें बहुत एड़ी चोटी की मेहनत किया वोश्कता पड़ेगी Otherwise ये एक सुकर सकते हैं कि Already declared match है किसका विजयता कौन है और सबसे बड़ा loser कौन है डॉक्टर मनीश बीते 5 सालों में कॉंग्रेस के कई विधायकों ने बीजय पे जॉइन की है उपर से राहूल गांदी क्या रहे हैं कि वो एतिहासिक जीत उनकी दर्ज होगी गुजरात में राहूल गांदी क्या बोलते हैं उनको खुद पता नहीं है उनको जाना चाहिए था कब से प्रचार प्रसार के लिए पिछली बार तो जितने यंग ब्रिगेड थे जो कॉंग्रेस पार्टी के तरफ से लड़ रहे थे वो तो भारती इंद पाटिम चले गए आपके पास कौन लीडर है आप ये सोचेंगे कि भी गहलो जी जाकर क्या आपको गुजरात में चुनाओ जितवा देंगे मलिक आरजुन वहां जाकर के गुजरात में चुनाओ आपको जितवा देंगे इंपॉसिबल एक बात समझने की है जो हिंदी बिल्ट का जो चुनाओ होता है वह तो बाहर के लीडर जाकर के कन्विंस कर सकते हैं और वो उसका एक स्टार अट्रेक्शन किसम का होता है उससे अलावा कुछ नहीं लेकिन जहां लैंग्विज बैरियर आ जाए आप गुजरात के अर्बन सेंटर्स को छोड़ दें तो हर जगह तो बाकी लोग गुजराती ब आपके समझे जो दिकत भारती जनता पाटी को बंगाल में रही थी कि बाहर से तो आप लोगों को कठा कर रहे थे तो नड़ा जा रहे हैं तो योग्यादी तनास जा रहे सारी लोगों को आप भेज रहे हो but the problem is they cannot communicate in their language और यह जो communication gap है वो ममता बरजी को benefit कर गया उसी प्रकार से जो Congress party और यह जो आमाद्वी party यह जो बाहर से निता जार है वो चुके उनके language से communicate नहीं कर पार है एक बहुत बड़ा एक barrier है और यहीं भारती जिनता party को एक plus point मिल जाता है इसलिए राहूल गांदी जो कह रहे है एतिहासिक जीत मैं तो उल्टा कह रहा हूँ कि गुजरात में एतिहासिक हार के मुहाने पे खड़ी है Congress party बहुत बहुत धन्यवाद तमाम जानकारी के लिए डॉक्टर बंड़ा यानि कि अब गुजरात चुनाव में जहां party जनता को लुभाने में लगी हुई है खूब मेहनत कर रही है वहीं ये कयास लगाया जा रहे है कि गुजरात में राहूल गांदी के एंट्री से विपक्ष को कुछ खास मुश्किलों का सामना नहीं करना पड़ेगा आज आपको इसी सवाल के साथ छोड़ कर जाते हैं कि क्या गुजरात में राहूल के एंट्री से विपक्ष की चिंता बढ़ेगी कमेंट्स के जरी अपने सुझाग बताना ना भूले अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करे, शेर करे और हाँ ऐसे ही एनलेटिकल वीडियो के लिए Capital TV को सबस्क्राइब करना ना भूले जैहिन ले